जै स्री राम बक्त जनुग, प्यारे भक्तों, खाली पेट खाएं ये एक चीज, सरीर में कोई तकलिफ नहीं रहेगी, प्यारे भक्तों, हर इंसान को बीमारी है, कोई इंसान ऐसा नहीं, जिसको बीमारी नहीं ही, लेकिन जो हम आपको बताने जा रही ही, वह एक चीज आप हैं, तो आपको कोई तकलिफ होगी नहीं, आपको बहुत सारी बीमारी होगी छुटकारा मिल जाएगा, अगर बीमारी हैं, तो भी छुटकारा मिल जाएगा, और नहीं हैं, तो बीमारी होगी नहीं, तो प्यारे भक्तों, ऐसी चीज तो हमें जरूर खाने चाहिए, जिससे कि हमें कोई तकलीब ना हो और तकलीब है तो वो दूर हो जए तो प्यारे बक्तों जो हम आपको बताने जा रहे हैं बड़े ध्यान से सुनें समझें और उसका उपियोग भी करें क्योंकि जब तक आप उपियोग नहीं करेंगे तो आप कैसे पता चलेगा कि यसे तकलीब होती भी है और नहीं है तो तकलीब होती नहीं है तो प्यारे बक्तों आप सुन करके समझ करके और करें जरूर और वो ऐसी चीज है जो आपके घर में ही है और मेहगी भी नहीं है बहुत ही सस्ती है आपके घर में रोज उसे इस्तेमाल किया जाता है कुछ घर ऐसे हैं जो इ अस्वासी नहीं है तो उसको तो कहना ही क्या है तो हम आपको यह कहते हैं कि हम इसे इस्तेमाल करते हैं और इस्तेमाल की द्वारा हमें कितना फैदा हुआ है और उससे कितनी परिशानिया दूर हुई है और लोगों को भी हो रही है इसलिए हम आपको बताना चाहते हैं तो वह है एक चीज क्या है वह है है आपके घर में सदा प्रियोग होने वाला लहसुन क्यारे भक्तो लहसुन के अंदर बड़े ही गुण है लहसुन को अगर आप खाली पेट खाएंगे तो आपके कभी गैस नहीं बनेगी गैस ही सबसे बरी बीमारी है क्योंकि जब गैस बनती है तो अशेन में दर्द होता है बदन में दर्द होता है पेट में दर्द होता है गैस बहुत सारी बीमारियों को लेगर क्याता है और गैस तकरीबन सभी इंसानों को बनती है क्योंकि खाना पीना हमारा कमपुष्ट खाद वाला नहीं है यूरिया वाला है और यूरिया स्लो लोग उसको कुछ और ही नाम देते हैं, तो प्यारे वक्तों, आप विश्वास के साथ लेसम को खाली पेट खाएं, तो आपको बहुत सारी बीमारियों से निजात मिलेगा, और बहुत सारी जो बीमारियां हैं, वो आपके पास फटकेंगी भी नहीं, और हार्ट के लिए तो बैतरीन है, जिसको हार्ट प्रोलम है, उसको हार्ट प्रोलम होगी नहीं, और अगर है, तो वो खतम हो जाएगी, क्योंकि ये बलड सर्कुलेशन को बढ़ा देता है, ये कमजूरी को भी दूर करता है, तो प्यारे भक्तों, ये हमारा अपना प्रक्तिकल है, आप माने या सुबर खाली पेट, अगर आप लेसन खाते हैं, तो आपके सहीर में कोई तकलीब रहेगी नहीं, बस आप विश्वास के साथ इसको लगातार सुबर सुबर खाली पेट और गरम पानी से खाएं, तो प्यारे भक्तों, आप समझ गया होंगे, ये उपाय जरूर करेंगे, औ अपने बीमारियों को दूर करेंगे, जै श्री राम